जय श्री कृष्णा दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं 21 अगस्त को नागपंचमी है, तो इस दिन आपने साढ़े सात बजे शाम के समय सूर्यास्त के बाद ये छोटा सा उपाय करना है। आपको आटे के दो दीपक बनाने हैं, एक पंचमुखी दीपक बनाना है, दूसरा आपको चौमुखी दीपक बनाना है। इसमें आपने सरसों का तेल डालना है, काला तेल डालना है और लंबी बाती बनाएंगे आप। आपने ये दीपक क्यों प्रज्वलित करना है मैं आपको बता दूं, अगर आपके घर में किसी भी प्रकार का कलह चल रहा है, लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा हो रही है, कुंडली में राहु केतु ने आपको बहुत परेशान कर रखा है या कुंडली में काल सर्प दोष है, तो नाग पंचमी के दिन एक पंचमुखी दीपक प्रज्वलित करने से आपके जीवन की समस्याएं खत्म होती हैं। आपने यह पंचमुखी दीपक भगवान शिव शंकर के समक्ष, वो भी संध्या के समय, प्रदोष के समय पर प्रज्वलित करना है। अपनी इच्छा, अपनी मनोकामना अवश्य बोलनी है, जो आप चाहते हैं वो आप अवश्य बोलें। और संभव हो सके तो आपने करना क्या है, आप पांच लौंग ले लीजिए। पांच लौंग आपने नाग देवता की बहन का नाम लेते हुए ये पांच लौंग आपने भगवान शिव शंकर के पास अर्पण कर देनी है। जितना भी काल सर्प दोष है वो सारा दूर हो जाएगा। पर दोष के समय पे ये उपाय अवश्य कीजिए। और चौमुखी दीपक आपने पीपल की वृक्ष के जड़ के पास जलाना है। अपनी इच्छा मनोकामना बोलते हुए राहु केतु ने अगर आपको बहुत ज़्यादा परेशान किया हुआ है, इसलिए कि जब उनकी कुदृष्टि चल रही होती तो जीवन में बहुत सारी समस्याएँ आती हैं, तो पीपल के वृक्ष में अगर आप रोज़ संध्या के समय दीपक प्रज्वलित करते हैं तो आपको राहु केतु की कोई भी परेशानी नहीं होती है। तो पीपल के वृक्ष में ज़रूर से ज़रूर एक दीपक सरसों के तेल का प्रज्वलित करना चाहिए। मगर जब कुछ खास विशेष अवसर हो तब चौमुखी दीपक अगर आप प्रज्वलित करते हैं तो राहु केतु और शनि सबकी कुदृष्टि शांत हो जाती है। आपके जीवन में जो भी समस्याएं चल रही होती है वो भी दूर होती हैं। शनिवार के दिन आटे का चौमुखी दीपक ज़रूर से ज़रूर पीपल के वृक्ष में जलाना चाहिए। अगर साढ़े सात या ढैया चल रहे हैं या कुंडली में राहु केतु की कुदृष्टि है या आपकी राहु की दशा चल रही है तो उसमें भी आपको शांति मिलती है। तो इस तरह से आप चौमुखी दीपक पीपल की वृक्ष की जड़ के पास अवश्य जलाएं, सात परिक्रमा लगाएं, अपनी इच्छा अपनी मनोकामना अवश्य बोलें। जितनी भी समस्याएं हैं वो सारी दूर होंगी। सावन का सातवां सोमवार है, साथ में नाग पंचमी है, बहुत ही विशेष अवसर है। जय श्री कृष्णा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर।